हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है जी आई जी वसीम चैनल में। और दोस्तों आज इस वीडियो में हम Redmi nine Prime versus Infinix Hot ten का वीडियो ला दिए हैं comparison. यहाँ पे गाइस स्पेशली हम फ्री फायर का कंपेयर करेंगे, F P S, G P U, touch response और sensitivity का कंपेयर करने वाले हैं। तो गाइस वीडियो को देखते रहिए लास्ट तक, और वीडियो अच्छी लगेगी तो ज़रूर से लाइक कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो गाइस ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये रहे हमारे फ़ोन से। यहाँ पे सबसे पहले गाइस ब्राइटनेस हम दोनों का सेम कर देते हैं और यहाँ पे इन्फिनिक्स में का भी फुल मतलब कर देते हैं। और यहाँ से Redmi nine Prime का हम डार्क मोड भी ऑफ कर देते हैं ताकि डिस्प्ले की ब्राइटनेस का कंपेयर भी कर सकेंगे। तो गाइस यहाँ पे हो चुका है और यहाँ से चलते हैं सेटिंग में। और गाइस यहाँ पे सेटिंग में देखेंगे वाइट वाइट जो आ चुका है। तो यहाँ पे मैं गाइस मैं क्लियरली कह सकता हूँ कि Infinix Hot ten का जो डिस्प्ले है वो Redmi nine Prime से काफ़ी ब्राइट है गाइस। यहाँ पे आपको पता नहीं दिख रहा होगा या नहीं, बट गाइस मैं जैसे देख पा रहा हूँ कि यहाँ पे Infinix Hot ten का डिस्प्ले ब्राइट है। और दोस्तों यहाँ से हम सेम वाईफाई से कनेक्ट कर देते हैं फ़ोन को और यहाँ पे हमारा कनेक्ट हो चुका है। और गाइस अब यहाँ से हम रिबूट टेस्ट एक बार कर लेते हैं और देखते हैं कौन पहले ओपन करता है। तो गाइस सिंपली यहाँ से आप देखते रहिए। और गाइस वीडियो अच्छी लग रही हो तो ज़रूर से लाइक कीजिए दोस्त, ज़रूर से, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए गाइस। तो यहाँ से हमारा टेस्ट स्टार्ट हो चुका है। अब दोस्तों देखते हैं कौन पहले ओपन करता है। वैसे guys Infinix Hot ten versus Realme C three का भी comparison कर दिए हैं, तो वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। और नाइन प्राइम से भी कर दिए हैं स्पीड टेस्ट वाला, तो वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। और फ्री फायर टेस्ट भी हो चुका है। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं क्लियरली कि नाइन प्राइम विनर बन जाता है। अगली बार मतलब हम पिछली बार जब टेस्ट किए थे Redmi nine Prime versus Infinix Hot ten app opening test, वहाँ पे गाइस इन्फिनिक्स विनर हुआ था। वो वीडियो आप ज़रूर से देख लीजिएगा, उससे आपको अंदाज़ा लग जाएगा। और दोस्तों काफ़ी लेट से ये सारे ऐप्स लोड हुए, दोनों ही फ़ोन्स काफ़ी मतलब सेम थे, दोनों ही थोड़ा टाइम ले लिए लोड करने में, तो कोई मतलब ज़्यादा बात नहीं है। और दोस्तों यहाँ से अब फ्री फायर को हम ओपन करते हैं एक साथ। और यहाँ पे गाइस देखेंगे कि Redmi nine Prime पहले ओपन कर दिया और यहाँ पे Realme C three को देख सकते हैं काफ़ी लेट से ऐप को ओपन किया। बट गाइस यहाँ पे देखते हैं कि कौन पहले लोड करता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले इन्फिनिक्स में लोगो आ गया। कैसे गाइस, पहले तो Redmi nine Prime open हुआ था बट लोगो पहले इन्फिनिक्स में आ गया। How it is possible guys. और दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं Infinix Hot ten winner भी बन गया गाइस, लेट चालू हुआ और जीता पहले, तो ये बात हुई। और दोस्तों अब यहाँ से हम सिंपली स्टार्ट करते हैं फ्री फायर को। और अब गाइस मैं आपको सेटिंग में चलकर दिखा देता हूँ इसकी सेटिंग्स, और उसके बाद हम गेमिंग का टेस्ट करने वाले हैं। तो गाइस चलते हैं सेटिंग में और यहाँ पे देखेंगे नाइन प्राइम का ऑफ है, अल्ट्रा हम सब कुछ ऑन कर दिया हाई एफ पी एस के साथ में, जहाँ पे सिक्सटी एफ पी एस देखने को मिलेगा। और सेम वही प्रोसेस हम इन्फिनिक्स में भी करते हैं, बट ये ऑलरेडी हो चुका है। तो गाइस अब यहाँ से हम गेम को स्टार्ट करते हैं दोनों फ़ोन्स में और फिर कंपेयर करते हैं।
तो गाइस स्टार्ट हो चुका है, लाइक को एक ठोक दीजिए जल्दी से। और दोस्तों यहाँ पे देखेंगे ये है Redmi nine Prime। और गाइस यहाँ पे इसमें देख सकते हैं काफ़ी अच्छा मतलब touch response देखने को मिल जाता है, अपने प्राइस के हिसाब से अच्छा वर्क करता है गाइस। यहाँ पे आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। और सबसे पहले गाइस मैं आपको बता दूं, मैं हर बार बोलता हूं कि जो आपके फ़ोन पे प्रोटेक्टर होगा जैसे ग्लास, वो अच्छी क्वालिटी का होगा तभी आपको प्ले करने में थोड़ा मज़ा आएगा। और गाइस यहाँ पे एफ पी एस भी देख सकते हैं, around sixty F P S देखने को मिल जाता है। और गाइस रही बात ग्लास की, तो यहाँ पे आप अच्छे ग्लास का यूज़ करेंगे तभी अच्छा देखने को मिलेगा। यहाँ पे कंपनी द्वारा जो स्टिकर मिलता है प्लास्टिक वाला ग्लास, वो ऑलरेडी इस पे पहले से है, तो ये काफ़ी स्मूथ वर्क करता है। और जो हम अलग से ग्लास इस पे चिपकवाते हैं वो काफ़ी स्लो काम करता है गाइस। तो यहाँ पे मैं कहूँगा कंपनी वाला जो स्टिकर देखने को मिल जाता है वो काफ़ी स्मूथली परफॉर्म करता है। और वही बात करें यहाँ पे गाइस Infinix Hot ten की, तो यहाँ पे देख सकते हैं इसमें भी सेम वही ग्लास चिपका हुआ है, ऑलरेडी कंपनी की तरफ से मिला था, तो यहाँ पे भी वही ग्लास है। तो दोनों की sensitivity लगभग सेम है गाइस, यहाँ पे आपको कोई भी नहीं देखने को मिलेगी अंतर, सेम ही प्रोसेस है। और यहाँ पे गाइस touch response भी दोनों का सेम ही है, यहाँ पे मुझे कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिल रहा है। तो गाइस यहाँ पे मेरे हिसाब से दोनों ही फ़ोन्स अच्छे हैं, बट आपकी चॉइस क्या होती है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। बट यहाँ पे आप देख सकते हैं touch response इसका भी अच्छा है, काफ़ी स्मूथली परफॉर्म करता है। और जो इसका touch response है वो भी काफ़ी फास्ट है और sensitivity भी अच्छी मिल जाती है गाइस। यहाँ पे आप खुद ही देख सकते हैं टच करते ही वर्क करने लगता है। तो मैं कहूँगा ठीक है अपने प्राइस में गाइस, इस प्राइस में क्या चाहिए। और यहाँ पे देखेंगे जी पी यू कुछ इसमें अलग ही देखने को मिल रहा है, वैसे एफ पी एस नहीं दिख रहा है बट गाइस ये सिक्सटी एफ पी एस पे रन हो रहा है because हमने sixty F P S on किया था। तो जी पी यू कुछ अलग ही दिख रहा है, ये समझ में नहीं आ रहा है गाइस, ये नेटवर्क के तरह देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे और गाइस यहाँ पे देखेंगे बेजल्स देखने को मिल जाते हैं, ये फुल डिस्प्ले में प्ले नहीं होता है। तो गाइस इसको कैसे प्ले करेंगे अगली वीडियो आएगी टिप्स एंड ट्रिक की, जहाँ पे पूरे डिटेल में बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक इन्फिनिक्स के इस फ़ोन के बारे में बताने वाला हूँ। तो आप थोड़ा सा वेट कीजिए और इंतज़ार कीजिए बस, और वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और गाइस ये रहा एक बंदा, इसको हम ठोक देते हैं, पता नहीं ऑफलाइन है शायद, तो इसको हम ठोक दिया और इसकी गन लेकर अब शूट करके देखते हैं गाइस कैसा परफॉर्म करता है शूटिंग में। तो गाइस यहाँ पे देखेंगे आप कि शूटिंग में भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है। यहाँ पे जो साउंड इसकी क्वालिटी है गाइस, मैंने Realme C three में रिकॉर्ड करके प्ले किया था गेम, वहाँ पे आवाज़ मतलब पहले आ जाता था बट वर्क बाद में करता था। बट यहाँ पे दोनों फ़ोन्स में कोई भी ये दिक्कत देखने को नहीं मिलती है, दोनों फ़ोन्स अच्छे से परफॉर्म कर जाते हैं। Redmi nine Prime में मैंने नोटिस किया गाइस, जब मैं रिकॉर्डिंग करके प्ले कर रहा था तो वहाँ पे साउंड लैग्स जैसा हो रहा था, ये मैं गाइस झूठ नहीं बोल सकता आपसे, जो होता है सच बोलता हूँ आपसे। तो गाइस वैसा वो लैग देखने को मिलता है, बट जो रिकॉर्डिंग होने के बाद जब आप उसे प्ले करेंगे तो वहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं होता है, बट प्ले करते समय थोड़ा सी दिक्कतें का सामना करना पड़ जाता है। तो दोस्तों दोनों ही फ़ोन अच्छे हैं अपने प्राइस में, बट अगर आपको फुल एच डी प्लस के साथ जाना है तो नाइन प्राइम बेहतर है और एच डी प्लस से काम चलाना है तो Infinix Hot ten बेहतर है। तो दोनों में से आप कोई भी चूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों फिलहाल वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए दोस्त अलविदा।